बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं आपका teacher Shahbaz, welcome to our class. Students, mathematics grade seven के आज फिफ्थ लेक्चर की बात कर रहे हैं। देखते हैं हमारे एस एल ओ क्या है आज का। अगर स्टूडेंट्स हम एस एल ओ की बात करें, सॉरी फर्स्ट ऑफ ऑल तो name of the unit that is algebraic expression. अब इसके पहले जो है हम ऑलरेडी अपने एस एल ओ स्टूडेंट्स डिस्कस कर चुके हैं, जिनके अंदर हमने ऑपरेशंस की बात की, एडिशन, सब्ट्रैक्शन और मल्टीप्लाई। आज कुछ अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को हम सिंप्लीफिकेशन के मेथड देखेंगे। यानी फॉर एग्जांपल हम स्क्वायर की बात करते हैं, ए माइनस बी का स्क्वायर या ए प्लस बी के स्क्वायर के बारे में, तो ये आज के एस एल ओ में हम स्टूडेंट डिस्कस करें। देखते हैं हमारे एस एल ओ क्या है। Add, subtract, multiply, simplify and factorize the algebraic expression. Basically highlighted portion हमारा सिंप्लीफिकेशन है, या सिंप्लीफाई करना अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को। तो वो थ्रू आइडेंटिटी हम कहेंगे, यानी अलजेब्रिक आइडेंटिटीज, उनके थ्रू हम क्या करेंगे, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करेंगे। और उसको कुछ हम एप्लीकेशंस भी देखेंगे कि कैसे अलजेब्रिक आइडेंटिटीज को जो है वो यूज़ किया जाता है और प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाता है। स्टूडेंट्स देखें, अलजेब्रिक आइडेंटिटीज, आइडेंटिटी बेसिकली एक इक्वेशन को ही कहते हैं जो तमाम वैल्यूज़ के लिए क्या होती है, सेटिस्फाइड होती है। तो देखते हैं algebraic identity are enable us to solve the mathematical problem. ये मैथमेटिकल प्रॉब्लम को सॉल्व कर दें the short and easy way, यानी अलजेब्रिक आइडेंटिटीज को यूज़ करके हम मैथमेटिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं ईजी और शॉर्ट वे से। And the algebraic identity consist of the algebraic terms. अगर अलजेब्रिक आइडेंटिटीज की बात करें तो स्टूडेंट्स उसके अंदर क्या होते हैं, अलजेब्रिक टर्म्स ही होती है बेसिकली। अब एक आइडेंटिटी आपके सामने है स्टूडेंट्स, हम प्रूव करते हैं। फर्स्ट आइडेंटिटी हमारी है, यानी हम अगर कहीं दो अलजेब्रिक टर्म का सम है और उसका होल स्क्वायर फाइंड आउट करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, जैसे कि square of the sum of two term, यानी टू टर्म के सम का स्क्वायर। तो फॉर फॉर एग्जांपल हम ये कह रहे हैं कि टू टर्म हम ए और बी ले लेते हैं, तो ए और बी होल का हम क्या करेंगे, स्क्वायर फाइंड आउट करेंगे। तो इसका मतलब है ए प्लस बी होल का स्क्वायर आप सिंगल सिंगल पावर के साथ लिख सकते हैं, यानी A plus B into A plus B. जैसे आपका एक्स स्क्वायर हो फॉर एग्जांपल, तो आप उसको लिख सकते हैं x into x, right, x into x. तो on the same line A plus B whole का स्क्वायर लिख सकते हैं A plus B into A plus B. अब सिंपली जिस तरह स्टूडेंट्स हम मल्टीप्लाई करते हैं तो एक टर्म हम लेंगे इसकी ए और दोनों के साथ ए प्लस बी के साथ क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया। प्लस आपका बी है, बी ले लिया और नेक्स्ट आपका A plus B, A plus B के साथ क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। ए को ए के साथ मल्टीप्लाई किया तो ए स्क्वायर, ए को बी के साथ करेंगे तो प्लस ए बी, बी को ए के साथ मल्टीप्लाई किया तो बी ए, और देन जब बी को बी के साथ स्टूडेंट्स मल्टीप्लाई करेंगे तो दैट इज बी स्क्वायर।
आपको पता है स्टूडेंट्स जो रियल नंबर्स होते हैं उनके अंदर कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड करती है, यानी ए को बी के साथ मल्टीप्लाई करें या बी को ए के साथ मल्टीप्लाई करें तो आंसर सेम रहता है। So A B must be equal to B A, और हम ए बी की जगह क्या लगा सकते हैं, बी ए की जगह ए बी लगाएंगे और A B plus A B आपका क्या हो जाएगा, टू ए बी। तो सिंपल, अगर आपके दो टर्म्स हैं और उनका होल स्क्वायर हमने निकालना है तो so simple, first term square to फार्मूले का first into second plus second term का स्टूडेंट्स क्या आ जाएगा, स्क्वायर आ जाएगा। अगर स्टूडेंट्स हम यहाँ ये बात कर रहे हैं स्क्वायर की, यानी सम के स्क्वायर की बात की, अगर डिफरेंस का स्क्वायर हो गया तो सो सिंपल आपने यहाँ क्या लगाना, नेगेटिव, यहाँ स्टूडेंट नेगेटिव नेगेटिव, यहाँ भी आपका नेगेटिव आएगा, नेक्स्ट नेगेटिव आएगा, नेगेटिव नेगेटिव, और आफ्टर सिंप्लीफिकेशन यहाँ भी नेगेटिव, और जस्ट इतना फर्क आ जाएगा कि एंड पे आपका क्या आ जाएगा, नेगेटिव। जैसे कि स्टूडेंट्स मैं कह रहा हूँ A plus B, A sorry A minus B whole का स्क्वायर हो तो ये आपका क्या आ जाएगा, A square negative two A B plus आपका क्या आ जाएगा, बी स्क्वायर। तो यानी आपका जो टू ए बी वाली टर्म है स्टूडेंट्स जस्ट क्या आ जाएगी, नेगेटिव के अंदर। सो सिंपल। अगर आइडेंटिटी थ्री की बात करें तो that is product of sum and difference of two term, यानी अगर हमारे पास two term A and B, एक दफ़ा ए प्लस बी है इंटू ए माइनस बी है, तो sum into difference, sum into difference, तो ये देखना हमने उन दोनों का क्या है, सम और डिफरेंस का प्रोडक्ट, आप यूं भी कह सकते हैं दो टर्म का। तो प्रूफ की अगर बात करें A plus B into A minus B, अब सो सिंपल जिस तरह हम कह रहे हैं कि ए को लेंगे और दोनों टर्म्स के साथ क्या कर देंगे मल्टीप्लाई, और प्लस बी को लेके दोनों टर्म के साथ क्या करेंगे मल्टीप्लाई, जैसे प्रीवियस हम कर चुके हैं। A multiply by A square A into B minus A B, और नेक्स्ट आपका क्या आएगा, बी को ए के साथ करेंगे तो बी ए आ जाएगा, और बी को बी के साथ करेंगे तो नेगेटिव बी स्क्वायर। जैसे हम पढ़ चुके हैं कि ए बी जो है वो बी ए के क्या है, बराबर है, तो इसका मतलब ये दोनों टर्म सेम है, कैंसिल आउट हो जाएंगे। Remaining that is A square minus B square आपका A square minus B square. तो अगर ए इंटू बी हो, sorry A plus B into A minus B हो, तो that is equal to A square minus B square, ये आइडेंटिटी है। फॉर एग्जाम्पल हम ये कह रहे हैं कि एक्स प्लस वाई है इंटू एक्स माइनस वाई है, तो आप सिंपली ये लिख सकते हैं फर्स्ट का, फर्स्ट टर्म का square which is x square negative, second term which is y, तो वाई स्क्वायर। तो A plus B into A minus B students is equal to A square minus B square, या x plus y into x minus y that is equal to x square minus y square. तो आप इस आइडेंटिटी को यूज करके अपने कुछ प्रॉब्लम्स को स्टूडेंट्स क्या कर सकते हैं, सॉल्व। देखते हैं कुछ प्रॉब्लम स्टूडेंट्स सॉल्व करके।
अब यानी जो आइडेंटिटी हमने पढ़ी इनमें अगर देखें तो फर्स्ट हमारा क्या है, हम स्क्वायर फाइंड आउट करना चाहते हैं x माइनस फोर का, यानी हमारे पास क्या है x माइनस फोर, इसका स्क्वायर फाइंड आउट करना चाहते हैं। तो सो सिंपल सोल्यूशन के अंदर x माइनस फोर का स्क्वायर हम आइडेंटिटी लगाएंगे, आप x minus four into x minus four भी लिख सकते हैं, सेपरेट मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं। क्योंकि हमने आइडेंटिटी के थ्रू करना है तो फर्स्ट टर्म हमारी क्या है, x है, तो हमारा क्या आ गया x का स्क्वायर। नेगेटिव बीच में है तो नेगेटिव टू फॉर्मूले का फर्स्ट आपका x है, सेकंड टर्म आपका फोर है, तो first term x sorry x और मल्टीप्लाई बाय फोर, आप इनको कम्यूट कर लें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब फोर प्लस एक्स है, फोर इंटू एक्स कर लें या एक्स इंटू फोर कर लें तो स्टूडेंट कोई भी डिफरेंस नहीं होगा। अब नेक्स्ट टर्म हमारी सेकंड क्या है, फोर है, तो बेसिकली हम फोर का क्या लेंगे, स्क्वायर। अब सिंप्लीफाई करें, x का square x square, two into four into x आपका नेगेटिव एट एक्स और देन फोर का स्क्वायर स्टूडेंट्स आपका सिक्सटीन। तो सो सिंपल आपकी जो एक अलजेब्रिक एक्सप्रेशन दी गई थी यानी x माइनस फोर, इसका आप क्या लेना चाह रहे थे, स्क्वायर, तो आपने जो आइडेंटिटी x माइनस वाई वाली या a माइनस बी वाली आइडेंटिटी पढ़ी उसको यूज करते हुए आप क्या कर सकते हैं, स्क्वायर फाइंड आउट कर सकते हैं। Next students, problem solving by using identities, यानी जो आइडेंटिटी हमने पढ़ी a प्लस बी होल का स्क्वायर, a माइनस बी होल का स्क्वायर या a, a plus b into a minus b, ये थ्री आइडेंटिटीज को यूज करके हम कुछ प्रॉब्लम्स को क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। देखते हैं students, we can solve different types of the problem using the algebraic identities. Algebraic identities को यूज करके हम डिफरेंट क्या कर सकते हैं, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन या डिफरेंट, अ, जो है आपके प्रॉब्लम्स उनको क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। देखें सोल्यूशन हम निकालना चाहते हैं 95 का स्क्वायर, 95 का स्क्वायर, 95 का स्क्वायर मतलब है 95 इंटू 95, बट आइडेंटिटीज को यूज करने के लिए मैं 95 को राइट कर सकता हूँ 100 माइनस 5, तो 100 माइनस 5 इज 95, तो सो 100 माइनस 5 होल का क्या आ गया स्टूडेंट्स, हमारा स्क्वायर आ गया। तो स्क्वायर सेकेंड आइडेंटिटी के अकॉर्डिंग हमने ओपन करना है, यानी फर्स्ट का square, first term which is 100, negative two फार्मूले का आपकी first term 100 multiply by second term 5 और देन आपकी सेकंड टर्म आपकी 5 है तो 5 का स्क्वायर आ गया। 100 का स्क्वायर 10 आपका 10,000 और 2 मल्टीप्लाई बाय 5 मल्टीप्लाई बाय 100 आपका 1000 और 5 का स्क्वायर 25, तो 10,000 में से जो ही 100, 1000 हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो स्टूडेंट्स रह जाएगा 9,000, उसमें 25 ऐड करेंगे तो 9,025 आपका क्या हो जाएगा 95 का स्क्वायर। यानी हमने क्या किया, 95 को ब्रेक किया और इसके ऊपर आइडेंटिटी लगाई और देन सिंप्लीफाई करके आंसर निकाल लिया।
नेक्स्ट, अब हम प्रोडक्ट निकालना चाहते हैं दो नंबर्स का, यानी 191 मल्टीप्लाई विद 209। अब ये दो नंबर है, इनका हम क्या लेना चाहते हैं, प्रोडक्ट, बट आइडेंटिटी को यूज करके देखेंगे कि प्रोडक्ट कैसे फाइंड आउट करना है। तो फर्स्ट स्टूडेंट्स आपका 191 मल्टीप्लाई बाय 209, जो 191 है इसको 200 माइनस 9 किया जा सकता है, और जो 209 है 200 प्लस 9 है। अब आप देखिए आइडेंटिटी को, थर्ड आइडेंटिटी एक बार बीच में प्लस है और एक बार बीच में नेगेटिव है, तो so first square minus second square, ये identity A plus B into A minus B which is equal to A square minus B square. इस आइडेंटिटी को यूज किया तो आपका 200 स्क्वायर माइनस 9 का स्क्वायर, 200 का स्क्वायर आपका 40,000 और 9 का स्क्वायर 81। 40,000 में 81 निकालेंगे तो 39,919 आपका क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स आंसर। तो सिंपली हमने क्या किया, जो भी नंबर दिए गए इनको आइडेंटिटी के अकॉर्डिंग बनाया और आइडेंटिटी को यूज करते हुए हमने क्या कर लिया, सिंप्लीफाई कर लिया। एक और भी बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, यानी अगर हमारे पास x माइनस वाई की वैल्यू 4 है और x y यानी product of x and y is 2, what will be the value of x square plus y square. तो सिंपल हमने आइडेंटिटी को ही यूज करना है और x square plus y square हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, फाइंड आउट कर लेंगे। सोल्यूशन देखते हैं, हमें दिया गया है x minus y is equal to 4, तो दोनों तरफ हमने क्या ले लिया, स्क्वायर ले लिया। यहाँ आइडेंटिटी के अकॉर्डिंग स्क्वायर को ओपन किया तो यानी एक्स स्क्वायर माइनस टू फार्मूले का फर्स्ट इंटू सेकंड यानी negative two x y, y square is equal to four का स्क्वायर 16 है। एक्स वाई हमें दिया गया है which is equal to 2 question के अंदर, तो यहाँ एक्स वाई की जगह हम 2 लगाएंगे, दूसरी साइड पे ये आपका नेगेटिव 4 बनेगा और जाके ऐड हो जाएगा। जो ही 16 के अंदर स्टूडेंट्स हम प्लस 4 करेंगे तो that is 20। हमें चाहिए था x square plus y square, तो so x square plus y square हमें आंसर क्या मिला, 20। तो इस तरह अगर आपको x प्लस वाई या x माइनस वाई दिया गया और साथ एक्स वाई का प्रोडक्ट का भी वैल्यू दी गई है तो आप x square plus y square students find कर सकते हैं बाय यूजिंग आइडेंटिटी। अगर स्टूडेंट्स होमवर्क की बात करें, एक्सरसाइज सेवन ई, इसका question number 1 and 2 as homework students आप करेंगे और इसी तरह ऑन द सेम लाइंस आपके seven F question number 1 and 4 students आप लोगों ने होमवर्क में मस्ट अटेम्प्ट करना है। नेक्स्ट स्टूडेंट्स अगर हम रिसोर्सेज की बात करें तो first one is the worksheet and the second one is Question bank, third one is lesson plan and the fourth one is PowerPoint presentation, यानी जो लेक्चर स्टूडेंट्स मैं आपको डिलीवर कर रहा हूँ। तो इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन के अंदर या लिंक के अंदर ये तमाम चीज़ें स्टूडेंट्स अवेलेबल है आपके लिए। अगर मैं अपने लेक्चर को थोड़ा सा समराइज़ करूं तो सो सिंपल, हमारा टारगेट ये था एस एल ओ के अंदर तो हम ऑपरेशन ऑन द पॉलिनोमियल पढ़ रहे थे, लेकिन हमने सिंप्लीफिकेशन के ऊपर फोकस करा, जिसके अंदर हमने अलजेब्रिक आइडेंटिटीज की बात की। अलजेब्रिक आइडेंटिटी यानी ए प्लस बी का whole square, A minus B whole का स्क्वायर, या A plus B into A minus B identity ये पढ़ी, और इन आइडेंटिटीज को ही कुछ प्रॉब्लम्स के ऊपर हमने क्या लगाया और उन प्रॉब्लम्स को क्या क्या थ्रू द आइडेंटिटी हमने क्या क्या स्टूडेंट्स सॉल्व किया। आई होप सो आप लोगों ने गेन किया होगा। That is very interesting for you. मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़ and thank you from my side.